हेलो दोस्तों कैसो आप लोग उम्मिद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे आज किस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि एक्सल में सेल और परचेज की एंट्री कैसे करते हैं तो चलिए यहां पर टाइप करेंगे एक्सल रेंटर ब्लैंक वर्क बुक तो चलिए यहां से इतने हिस्से को हम सेलेक्ट कर लेंगे इसके बाद इसको यहां से मर्ज कर देंगे ठीए और यहां पर टाइप करेंगे हम सेल परचेज इस अभी को सेलक्ट करेंगे इसको हम सेंटर में कर देंगे और इसकी सेलेक्ट को बढ़ा देंगे ठीए यहां पर इसको कलर देंगे और इसे बोल्ट कर देंगे अब यहां पर हम टाइप करेंगे एसार नमबर ठीए एसार यहां दूसरे कोलम में लिखेंगे आइटम इसके बाद टैब इसके बाद यहां पर तीसरे में लिखेंगे अश्टोक टैब चोथे में लिखेंगे हम सेल टैब और यहां पर लिखेंगे परचेज इसके बाद टैब और लास्ट में लिखेंगे हम टोटल तो यहां पर एसार नंबर में वन टू दोनों को श्लेक्ट करेंगे और इसे प्लस के आइकन जैसे ही बनेगा तो इसे नीचे कीज देंगे ठीक है अब यहां पर आइटम में यहां पर आइटम डाल देंगे क्या होगया अपका टेबल एंटर जग एंटर माउस एंटर कीबोर्ड एंटर अपका होगया फिर मोनीटर इसके बाद सी पी यू एंटर और इसके बाद एंटर इसके बाद आगया अपका चेयर एंटर फिर होगया बेंच इसके बाद आगया बेड एंटर यहां पर इस टोक में हम डालेंगे हम इस टोक टेबल कितना हमारे पास दिये होगया सी एंटर साट एंटर चालिस एंटर सतर एंटर पचास एंटर थीस एंटर वीश लबद है और दस इसके बाद यह असी हो गया अब यहां पर सेल्स में टाइप करेंगे कि हमने अश्टोक तो हमारा आइटम में टेबल हो गया अश्टोक में हमारे पास 80 है तो हमने कितने का बेचा कितना बेचा इसमें से 80 में से तो मान लीजिए 80 में से हमने बेच दिया 45 enter 60 में से बेच दिया हमने 6 enter 20 enter 65 इसके बाद हो गया आपका 44 30 enter 72 enter यह अब का 20 35 का 15 यह अब का 13 यानी की हमने यह जो आइटम है इतना का अश्टोक है ठीक है और यह जो सेल्स के आपने यानि बेचा है इतने में से इतने बेचा है अब इसमें से हम परचेज करेंगे तो यहाँ पर हमने यह परचेज कर लिया एंटर 45 65 75 65 23 20 ठीक है अब हम इसमें टोटल निका लेंगे ठीक है कि हमारा जो ये आइटम है इसके बाद ये श्टोक होगे आपका 80 sales यानि कि हमने 80 में से 45 बेच दिया और इसके बाद फिर हमने 46 खरीद लिया तो ये हमारा टोटल कितना हुआ तो यहाँ पर तो यहाँ फर्मूले बार में आएगे और यहाँ पर टाइप करेंगे इसके बाद ब्रैकेट ओपन और इसे stock वाले को select करेंगे इसके बाद minus इसके बाद sales को select करेंगे फिर यहाँ पर टाइप करेंगे plus इसके बाद purchase वाले को select करेंगे और ब्रैकेट बंद इसके बाद enter तो हमारा यह 81 बच गया तो हमारा जो है यह 80 टोटल निकल के आ गया है यानि कि हमारे पास stock 80 का था sales हमने 45 का किया यानि 45 बेचा फिर हमने 46 खरीद लिया तो इसमें से total हमें 81 बचा फिर इसको क्या करेंगे प्लस का जिसे यह 100 होने लगा तो इसको पकट के खीच देंगे नीचे और यह हमारा सब का total निकाल के दे देगा अब यह सभी का total करना है तो यहाँ पर क्या करेंगे type करेंगे total यहाँ पर type करेंगे scale to फिर इसके बाद sum bracket open इसे सभी को select कर लेंगे यहाँ से और bracket close enter तो यह हमारा यह total आ गया है 713 उमीद करता हूँ कि आप लोग sales और percentage की entry Excel में करना समझ गए होगे तो यहाँ पर इसे सभी को select करेंगे और यहाँ से bold कर देंगे वीडियो आप लोगो कैसी लेगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस कर दें मैं मिलता हूँ नेश्ट वीडियो में जेहिन बने बादरू झाल मिलता हूँ तो झाल झाल झाल